तो इस lecture में हम लोग देखेंगे कि अगर हमारे कास एक ऐसा function दिया हुआ है जो double differentiable है इसका मतलब उसको हम लोग दो बार differentiate कर सकते हैं तो उस function की क्या-क्या properties होती हैं सबसे पहले एक बहुत ही simple function लेते हैं जो दो बार differentiable है और वो function होता है मेरा straight line, the function fx is equal to ax plus b और यह क्या है, straight line होता है second time differentiate करने में क्या होगा f double prime x is equal to 0 यानि कि यह जो मेरा function है fx is equal to ax plus b इसको हम लोग दो बार differentiate कर सकते हैं और इसका double differential क्या होता है, वो 0 होता है तो यह मेरा straight line fx is equal to ax plus b का graph होगया और हम देख रहे हैं कि यह fx is equal to ax plus b जो function है इसका double differential is equal to 0 होता है तो अब हम लोग next step में आते हैं कि वैसे function का graph क्या होगा जिसका double differential greater than 0 या less than 0 हो तो हम लोग सबसे पहले बात करते हैं वैसे function का जिनका f double prime x is greater than 0 मैं greater than or equal to 0 इसलिए नहीं लिख रहा हूं क्योंकि हमने देख लिया कि जैसे मेरा f double prime x is equal to 0 हो जाएगा तो यह एक straight line बन जा रहा है तो अब मैं वैसे cases को देख रहा हूं जिसमें f double prime x is greater than 0 f double prime x greater than 0 इसका मतलब क्या है कि जो f prime x है f prime x क्या होता है slope of the curve वो क्या होगा increasing function होगा हमने पिछले lectures में देखा था कि कोई भी function अगर उसका derivative greater than 0 हो तो वो increasing function होता है इसका मतलब अगर मेरा f double prime x greater than 0 है इसका मतलब हमें अब वैसा curve बनाना है जिसका slope जो है वो increase कर रहा है जो tangent है उसका slope steep होता जा रहा है तो वो curve कैसा होगा तो वो curve कुछ इस तरह का हो सकता है इस तरह का क्यों होगा क्योंकि देखिए अगर आप इस curve को देखे तो यहाँ पर जो slope है यह ऐसे है फिर यहाँ पर है फिर यहाँ पर है तो हर जगा आप देखे तो इसका जो tangent है उस tangent का slope increase करता जा रहा है अगर आप इस point से start करें तो यहाँ पर जो इसका tangent है उसका slope कुछ होगा negative है तो minus 2 होगा यहाँ पर आकर यह minus 1 हो गया यहाँ पर कुछ जिरो लग रहा है फिर यह 1 हो गया, फिर 2 हो गया, फिर 3 हो गया तो यह जो मैंने red color का curve बनाया उसका slope अगर आप देखें तो यहाँ से minus 2 से यह increase होकर minus 1 हो गया 0 हो गया, फिर 1 हो गया, फिर 2 हो गया, फिर 3 हो गया तो यह क्या दिखा रहा है इसका मतलब हुआ कि f double prime x greater than 0 ठीक है तो यह जो मैंने curve एक बनाया इसका f double prime x greater than 0 होगा अब ठीक इसी का ultra अगर कोई बना दे अगर आप से मैं पूछूँ कि वैसा curve मुझे बताओ जिसमे f double prime x less than 0 हो तो उसको अगर आप बनाएंगे तो वो कुछ इस तरह का बनेगा ठीक है यह जो green से मैंने curve बनाया है इसका अगर आप देखेंगे तो f double prime x less than 0 होगा तो calculus में special कुछ नाम भी दिया गया है ऐसे curves को हम लोग बोलते हैं कि यह convex function है इसको आप लिख सकते हैं convex function और जो मैंने दूसरा बनाया था जो इस तरह का curve होता है इसको हम लोग कहते हैं concave function यह जो red में मैंने गर बनाया है इसको कहते हैं convex function convex function का क्या property होगा कि उसका जो f double prime x है that will be greater than 0 और इसको हम लोग convex भी कहते हैं और कुछ books में इसका नाम जो है concave अब भी लिख देते हैं अब अब देखेंगे अभी आप लोग इस जो अब क्या होगा concave down क्या होगा क्योंकि यह IIT के questions में मेरे ख्याल से कभी नहीं पूछा जाएगा कि define convex function, define concave up और जो भी है IIT के syllabus में क्या लिखा हुआ है application of double derivatives and derivatives up to order 2 IIT के question में आपको क्या दिया रहेगा आपको कोई function fx दे दिया जाएगा और explicitly यह लिखा रहेगा कि f double prime is greater than 0 और less than 0 या function दिया हुआ है तो आप उसके f double prime x को find करके अगर ऐसा कुछ आ रहा है तो उस property का use करेंगा यानि कि केवल जो उसका geometrical application है या इस property f double prime x greater than 0 या less than 0 उस property का आपको use करना रहेगा IIT में या किसी भी IEEE में या JEE मेंस में भी कहीं पर इस तरह का question नहीं है कि convex क्या होता है concave क्या होता है convex curve की property क्या है f double prime x greater than 0 यह है लेकिन इस से भी ज़्यादा important एक property है जो आप इसमें देख रहे होंगे कि जहां भी आप convex curve है उसके किसी भी दो point को आप ले ले मैंने अभी इस दो point को लिया है और उन दो point को आपने join किया तो क्या बनता है एक cod बनेगा तो जो convex curve है या convex function का जो graph है वो हमेशा इस cod के नीचे लाई करेगा यह जो graph है आप देख रहे हैं यह वाला यह जो होगा आप दो कोई भी point ले लें convex curve पे उन दोनों point को आपने join किया उससे आपको cod बना तो जो मेरा graph है इस convex function का यह इसके cod के below लाई करेगा और अब ठीक इसी का उल्टा कर लीजिए अगर कोई curve मेरा ऐसे है तो इसको मैं कहता हूँ यह concave curve होगा इसका अगर आप f double prime x लेंगे तो वो less than 0 होगा और इस curve में आप देखिए कि कोई भी दो आप point ले लीजिए मैं यहाँ पे दो point लेता हूँ एक यह point है और यह यह point है इन दोनों point को मैंने join कर दिया तो यह मेरा cod बन गया तो जो मेरा curve है यह हमेशा इस cod के ऊपर लाई करेगा तो हमने अभी देखा कि अगर किसी curve का किसी function का अगर double derivative f double prime greater than 0 हो 0 से जागा हो this implies that the curve lies below cod और ऐसे function को ऐसे curve को हम लोग कहते हैं ऐसे curve को हम लोग कहते हैं convex function या convex curve इसका ठीक उल्टा होता है कि अगर किसी function का f double prime less than 0 हो यानि कि उसका double derivative negative हो तो this implies that the curve lies above cod और ऐसे function को हम लोग कहते हैं कि यह concave हैं तो यह convex और concave यह terminology याद करने की उतनी ज़रुरत नहीं है क्योंको exam में क्या दिया रहेगा आपको कोई function दिया रहेगा f और यह दिया रहा है कि उसका double derivative greater than 0 है या less than 0 है या आपको इस function दिया रहेगा और आप उसको find करेंगे उसके double derivative को तो आप देखेंगे कि यह greater than 0 या less than 0 आ रहा है तो उसके बाद आप इस property का use कर सकते हैं और इस property इस geometrical property का use करके आप कई सारे questions को solve कर सकते हैं तो इस property को हमेशा ध्यान में रखिए कि अगर उसका double derivative positive है तो curve कैसा बनेगा और अगर उसका double derivative negative है तो curve कैसा बनेगा और इस पे ध्यान दीजिए कि जब मैं बात करता हूँ कि curve lies below cod तो उसका क्या मतलब है कि यह माल लिए कि यह मेरा एक convex function है या वो function है जिसका double derivative f double prime greater than 0 है तो इसका curve lies below cod कहने का मेरा यह मतलब है कि आप यहाँ पे कोई भी दो point ले ले कोई भी दो arbitrary point मैंने ले लिया इन दोनों point को मैंने एक straight line से join किया और इसको मैं cod कह रहा हूँ तो curve lies below cod का मतलब क्या है कि इन दोनों points के बीच जो मेरा function की value होगी इस end point और इस end point के बीच जो function की value होगी वो इस cod के नीचे होगी तो यह याद रखें कि दो जो मैंने end point लिया है उनके बीच में जो function की value होगी वो इस straight line उस cod के नीचे होगी उसके below like करेगी obviously अगर आप उस end point के ऊपर या इधर कहीं चले जाएं तो ये कॉड के ऊपर नीचे कुछ भी हो सकता है लेकिन मैं बात कर रहा हूँ कॉड के बीच की यानि कि दो end point लिया उस दो end point के बीच में ने कॉड बना दिया अब उस कॉड के बीच में अगर मैं देखना चाहूं तो अब उस कॉड का जो दो end point हो गया ये और ये green वाला जो end point है इसके बीच में अगर मुझे find करना हो कि function की क्या value है तो वो value क्या होगी ये इस straight line के नीचे होगी अगर ये function मेरा f double prime greater than 0 या ये function मेरा convex है तो और इसका ठीक उल्टा हो जाएगा अगर आपका function concave है जैसे अगर मेरा function कुछ इस तरह का है ये concave function है इसका अगर आप double derivative लिखे तो f double prime less than 0 होगा और इसमें अगर मैं कोई दो arbitrary point यहाँ पे और यहाँ पे ले रेता हूँ इन दोनों को मैंने join कर दिया ये मेरा code बन गया और अब आप देखिए कि इस दोनों end point के बीच जो मेरा function है वो क्या है वो function इस code के above लाई कर रहा है इस code के उपर लाई कर रहा है और ये मेरा हो गया concave function तो ये वाली जो property है f double prime अगर positive होई और negative हो तो उसका geometrical significance क्या होता है ये बहुत ही important property है और इस property का use करके आप काफी सारे questions को काफी easily, काफी fast solve कर सकते हैं तो ये वाला part देखे क्या है इसको ये convex है ये वाला part क्या है concave है उसी तरह इस graph में देखिए तो ये वाला जो part है वो concave है ये वाला part जो है वो convex है आपको ये सब convex क्या है concave क्या है उतना याद रखने की जरूत नहीं है अब बस इस चीज़ को याद रखिए जो मैं बार बार बताता हूँ F double prime अगर greater than 0 है it means curve lies below chord जैसे इसमें भी देखिए ये आपका मैंने curve बना दिया है ये दो point पे अगर आप उसका end point ले लेंगे ये chord हो जाएगा तो ये जो है वो curve आपका इस दो end point के बीच में जो curve है जो function है वो it will lie below curve और ऐसे को हम लोग कहते हैं convex और उसी तरह ठीक उल्टा है कि if f prime is less than 0 this implies curve lies above chord जैसे इस वाले function में और ऐसे को हम लोग कहते हैं concave और convex और concave क्यों अगर आप physical terms में अगर समझना चाहें तो क्या होता है convex वैसा function है वैसा graph होगा जिसमें अगर आप चाहें तो कोई liquid डालें तो वो liquid को hold कर सकता है जैसे ये वाला graph है इसमें आप पानी hold कर सकते हैं आप को liquid hold कर सकते हैं लेकिन ये जो concave है इसमें आप कभी भी liquid hold नहीं कर सकते हैं यहां भी देखिए हैं ये convex पाफ है convex पाफ में क्या है मैं यहां पे liquid डालूँ तो ये liquid hold कर लेगा देखने में लग रहा है कि liquid slide करेगा लेकिन actually क्या है यहां पे convex function की खासियत ही होती है उसके property ही होती है कि यहां पे liquid hold कर लेगा लेकिन ये जो concave है इसमें mission पिर कभी नहीं आप होल्ड कर सकते हैं, प्राइम greater than zero implies curve lies below qod uuska यहांपर आप बना लेंगे तो करव आपका उसके नीचे हो जाएगा और जहांपर ये convex जो concave में या concave convex में change करता है जो curvature change करता है वैसे point का नाम होता है inflection point तो inflection point पर देखें क्या होगा complex पर मैंने देखा कि मेरा f theorem greater than zero हैвид 1740 सब्किर क्या होगा कि您 espíritu पॉइंट प्राइंट पर निक्चिन प्र232 प्रइम ना करें तो अब इस property को यूज करते हुए अभे में लोग एक question solve करते हैं यह जेह 2004 का question है Proof that for x belonging to 0 to pi by 2, sin x plus 2x is greater than or equal to this number तो आप कुछ लोग बोलेगे कि आजकल तो IIT जेह मैं सब तो जाता है नहीं है क्यों किया जाए तो इस question को solve करोगे तो आपको काफी सारी theory समझ में आएगी और ठीक है कि आजकल सिर्फ और सिर्फ objective questions ही आते हैं लेकिन मैं इस question को objective questions में भी frame कर सकता हूँ मैं आपको कुछ दे दूँ और दे दूँ कि यह statement 1 है एक दूसरा statement 2 दे दूँ और objective में चार options दे सकते हैं कि statement 1 is true, यह true है यह false है तो यह आपको समझना जुरूरी है कि यह function जो है यह inequality को कैसे prove किया जाएगा तो जब भी आपको कोई भी inequality अगर आप prove करना हो तो उसका first step तो यह होता है कि आप हर term को एक side में ले आए inequality के और उसको prove करें कि less than 0 और greater than 0 जो भी है तो suppose हमने एक अपना function बना लिया fx is equal to sin x plus 2x मैं इसको right hand side को इधर ले आता हूँ तो यह हो जाएगा 3x into x plus 1 divided by pi तो अब मुझे क्या prove करना है कि fx यह जो मेरा function है यह greater than or equal to 0 है for 0 to pi by 2 तो जब भी किसी function को prove करना हो कि यह greater than 0 है या less than 0 है और आप देख रहे हैं कि calculus का use यहाँ पी होगा तो हर students के mind में first step आता है कि उसको differentiate कर लेते हैं और बिल्कुल सही step है उसी step में हम लोग भी यहाँ करेंगे तो हमने जब इसका f prime x find किया तो यह क्या हो जाएगा तो उसका हो जाएगा plus 3 और यह pi का तो pi रहेगा ही उसमें कोई difference नहीं आएगा तो यह आ गया है cos x plus 2 minus 6 x plus 3 divided by pi अब normally ऐसे questions में क्या होता है कि मेरा f prime x या तो greater than 0 या less than 0 continuously रहता है तो हम लोग यह कह सकते हैं कि यह strictly increasing या strictly decreasing function है लेकिन इस वाले question में आप देखिएगा तो क्या होगा कि जो आपका f prime है 0 पे क्या है 0 पे तो यह 2 minus 3 by 2 है तो यह positive है 0 पे यह positive है लेकिन आप अगर pi by 2 पे चले जाएगे तो यह negative हो जाएगा इसका मतलब क्या हो रहा कि function पहले तो increase करना start किया लेकिन थोरे देर जाने के बाद यह decrease करने लगा अब इस question को कैसे solve किया जाएं इस question में हमें क्या करना है एक function दिया हुआ fx sin x plus 2x minus 3x into x plus 1 by pi इसे हमें prove करना है is greater than or equal to 0 हमने इसका first derivative find कर लिया लेकिन first derivative जो है वो थोरा सा बदमाश निकला वो कहीं पे तो increase कर रहा है starting में increase कर रहा था लेकिन थोरी दूर चलने के बाद यह क्या हुआ decrease करने लगा अब मुझे prove करना है कि यह function greater than or equal to 0 है तो यह तो मैं आप कहनी सकता हूँ कि यह function मेरा throughout this domain यह increase ही कर रहा है अगर यह function मेरा throughout domain increase करता तो मेरी life बहुत आसान हो जाती क्यों आसान हो जाती क्योंकि आप f of 0 देखने तो क्या है f of 0 मेरा 0 है और मैं जान रहा हूँ कि यह function increase कर रहा है तो for any f of x greater than 0 f of x will be greater than 0 अगर यह function strictly ऐसा ही increase करता रहता लेकिन यह function रहा है वो बदमाश निकला इसका जो derivative है first derivative और ज़्यादा बदमाश निकला initially तो increase किया initially positive वहा बाद में जाकर यह negative हो गया तो मैं सिर्फ और सिर्फ अब यह first derivative जो मेरा है f prime उसके भरोसे मेरा काम नहीं चलेगा तो अब मुझे क्या करना पड़ेगा चलो first derivative से काम नहीं चला चलो अब secondary पर जाते हैं तो आप इससे कुछ फाइदा मिल जा है f double prime x जो आप find करेंगे तो यह आएगा minus sin x और इसको differentiate करें तो यह x यहाँ से हट जाएगा तो आजाएगा minus 6 by 5 अब यह देखिए जो मेरा domain है 0 to 5 by 2 इस पे यह वाला चीज जो क्या है क्यों हो कि यह sin x है यह तो 0 to 5 by 2 के बीच में यह positive है तो यह पुरा minus sin x minus 6 by 5 negative हो आगया यह जो मेरा function है double derivative क्या है less than 0 है अब less than 0 है इसका मतलब यह जो मैंने lecture से बता था less than 0 इसका मतलब यह concave function है concave function है और कुछ इस तरह का function यह बनेगा इस तरह का function बनेगा तो हमें याद है कि जब इस तरह का function हो तो वो अपने cord के ऊपर लाई करता है cord के ऊपर लाई करता है तो पहले इसका cord तो find करने क्या है तो अगर आप देखें कि जो function f of 0 है वो 0 है और f of pi by 2 पे अगर आप जाएंगे तो यह भी एक positive number है इसको यहाँ पर f of pi by 2 यहाँ पर आप fill कर देंगे तो यह sin pi by 2 1 होगा plus 2 pi यह हो जाएगा 1 plus 2 into pi by 2 होगा pi minus 3 और यहाँ पर सारा number डालेंगे तो आप यह डालने के बाद आपको कुछ एक positive number आएगा यह मैं solve नहीं कर रहा है बहुत simple है let that number भी k है तो अब देखिए function में क्या हो रहा है कि हमने यह जो fx है f of 0 मेरा 0 है f of pi by 2 जो है वो मेरा कोई positive number k है और f double prime x जो है यह हमने भी find कर लिया था यह क्या था minus sin x 6 by pi which is strictly less than 0 तो अगर अब मैं इस function का curve बनाता हूँ तो पहला point इसका यह 0 हो गया दूसरा point क्या है f of pi by 2 is equal to k और k is positive तो suppose मेरा यह 5 by 2 यहाँ पर है और यह तो यह function मेरा k यहाँ पर आएगा तो यह एक point हुआ 0-0 और दूसरा point हुआ f of pi by 2 is equal to k अब इन दोनों को अगर मैंने join कर दिया तो यह मेरा chord बन गया और हम जांकते हैं कि f double prime x is less than 0 यानि curve जो है मेरा वो कहां होगा इस chord के उपर होना है तो curve है मेरा वो ऐसे बनेगा इस chord के उपर लाई करेगा chord के उपर लाई करेगा इसका मतलब f x जो है वो 0 से तो उपर होना ही है जो मेरा chord है वो देखे क्या है अगर मैं इस chord का equation लिखूँ तो उसका equation क्या हो जाएगा y is equal to k into x divided by pi by 2 क्यों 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 कि इसका slope क्या है यह point k पर है यह point मेरा है pi by 2 और k तो इसका slope हो गया k divided by pi by 2 into x तो यह मेरा chord का equation हो गया curve जो है मेरा इसके उपर लाई करेगा तो हमने क्या प्रूफ कर दिया जो fx है is greater than this thing kx pi by 2 नहीं कि हमने प्रूफ करना था कि simply यह 0 से बरा होगा हमने एक उससे ज़्यादा strict inequality को प्रूफ कर दिया कि fx सिर्फ 0 से बरा नहीं होगा it will be greater than or equal to kx by pi by 2 जिरो है इस property को use करके यह प्रूफ कर दिया यह जो मेरा curve है यह वाला यह हमेशा अपने इस chord के उपर लाई करेगा chord के उपर लाई करेगा इसका मतलब this thing will be greater than kx by pi by 2 नहीं कि हमने एक बहुत ही strict inequality जहां में प्रूफ करना था कि greater than 0 है उससे जादा tough inequality को proof कर दिया ठीक है तो अब देखते हैं दूसरे methodologies को solve करते हैं यह है proof by contradiction हमें proof करना था कि यह greater than 0 है मैं बोलता हूँ चलो माल लो कि कोई एक point है जहां पे यह आपका function less than 0 हो जाता है जैसे suppose माल लो एक point है जहां पर यह function मेरा है यह x axis के below चला जाता है अब x axis के below जाता है और यह function क्या है double differentiable है double differentiable है इसका मतलब function continuous तो होगा ही तो x axis के below जाएगा तो यह नीचे नीचे जाएगा नीचे जाएगा फिर इसको यहां से उठना परेगा उठके क्योंकि वापस तो उसको यहां पर k पर जाना है start इसने function ने कहां किया है 0-0 पर किया है और इसको जाना कहां तक है जाना है pi by 2 और k तक तो कि हम मालूम है कि f of pi by 2 is equal to k जाना वहां तक है तो कहीं से भी नीचे जाएगा नीचे जाएगा फिर उठते विए उसको वापस यहां तो जाना ही परेगा तो नीचे कहीं भी वह जा रहा है ultimately उसका कहीं ने कहीं तो एक जगह minimum होगा क्यों minimum होगा कि हमने एक theorem भी बताया था कि अगर आपका कोई function continuous है और वो closed interval है 0 to pi by 2 जैसे इसमें closed है तो इस function का कहीं ने कहीं minimum होता है अब इसका minimum देखिए 0 नहीं हो सकता और ये pi by 2 नहीं हो सकता क्योंकि हम लोग assume कर रहे हैं कि assume कर रहे हैं कोई एक point है c जहाँ पर f of c less than 0 है तो हमने f of c जब less than 0 assume कर लिया है तो हमें कहीं भी किसी एक interior point है जो अंदर का point है मतलब 0 और pi by 2 के बीच में एक कोई interior point होगा जहाँ पर इसका minimum होगा ये देखिए logic को समझे मैं दुबारा समझाता हूँ ये proof by contradiction है मतलब हम लोग कुछ assume कर लेते हैं और फिर बाद में दिखाएंगे कि हमारा वो assumption गलत है हम assume कर लेते हैं कि कोई एक point c है जहाँ पर f of c is less than 0 फिक है तो f of c less than 0 है अब ये function f x जो है वो continuous function है हमारा ये interval 0 to pi by 2 closed interval है तो कोई भी continuous function closed interval पे उसका maxima भी होता है minima भी होता है तो ये जो मेरा f x है ये भी बोलेगा कि भाई मुझे भी कुछ minimum बताओ मेरा भी कुछ minimum दो मुझे ठीक है तो आप कहेंगे कि minimum तुम जो end point वाला है 0 वही ले लो मैं कहूंगा मैं वो नहीं लूँगा क्यों नहीं लूँगा यो कि मैंने assume कि f of c less than 0 यानि कि कोई point हो तो मेरा c ही minimum होगा या c के आसपास कोई point होगा जो minimum होगा तो जैसे ही यानि कि interior वाला point को suppose इसका नाम c1 है जो minimum है जहाँ पर ये function minimum हो रहा है तो हमने दिखाया कि ये c1 point है जहाँ पर मेरा function minimum है लेकिन अब देखे minimum होने के लिए double derivative में क्या condition होता है अगर किसी function का double derivative exist कर रहा है और उसका minima है किसी interior point पे तो हम जानते हैं क्या होता f double prime at that point c1 has to be greater than 0 क्यादर के minima के लिए f double prime greater than 0 होता है maxima के लिए less than 0 होता है इसका मतलब उस point पे उस function का double derivative को greater than 0 होना परेगा लेकिन यह हो नहीं सकता क्यों नहीं हो सकता कि हमने prove कर दिया है कि f double prime x is less than 0 for all x belonging to this 0 to pi by 2 इसका मतलब contradiction हो गया कि यह जो हमारा assumption था कि f of c less than 0 यह assumption ही गलत था यानि किसी भी point के लिए यह जो मेरा function है less than 0 नहीं हो सकता है तो इस method से भी हमने prove कर दिया है कि यह जो मेरा function fx है यह will be greater than or equal to 0 for all x लेकिन यह method लेकि उतना strong नहीं है तो कि इस method से सिर्फ मैं यह prove कर पा रहा हूं कि यह function हर जगा positive होगा first method जो था वो बहुत ही strong था तो कि मैंने उस method से प्रूव किया कि यह function सिर्फ दिए greater than or equal to 0 नहीं होगा it will be greater than this number also इसका मतलब जो first method था इसमें हमने यह दिखा कि f double prime less than 0 है इसलिए मेरा curve जो है इस chord के उपर होगा वो एक stronger method था